गुड मॉनिंग आज वोकैव का सिरीज का फिफ्थ डेय है और आज हम लोग अल, अली या अल्टर ये जो तीन जो सब्ध है रूप उससे बने हुए जो सब्ध बनते हैं उसको मिलाकर यो सब्ध बनते हैं उसको हम लोग पढ़ने वाले हैं तो यहाँ पर अल, अल्टर इसका मतलब होता है अधर या फिर अनदर अधर या फिर अनदर चली तो शुरू करते हैं इसको हम लोग आज पढ़ना है अल, अली, अल्टर से रिलेटेट साथ है तो पहला सब्ध हमारे सामने है अल्यास ठीक है अल्यास जो है अल्यास जो है यह एक तरह से इसको हिंदी में बोल यहना पर यहाँ पनाम यहाँ पर जो यहाँ पर यहां पर इसका मतला बता अदर एक अजो 약간 दम से से प्याई जाना जाता है, उसको कुछ और नाम से भी जाना जा सकता है, तायास मतरा अपनाम को बताने के लिए अपनाम का ही English word हो गया, ये अपनाम का ही English word हो गया, alias ठीक है एलियास किसी दूसरे नाम को बदाने के लिए किसी सेम वक्ति का उसरा उपनाम को दर्साने के लिए एलियास का इस्तमाल करते हैं आगे बढ़ते हैं अब है अली बी का मतलब होगया है यहां पर वह इसे से बना है अली बी इसका मतलब होता है बहाना के रूप में इसका अस्तみ इसको बोलते जैसे कि आप किसी जगापर आपको event में बुलाया गया लेकिन आप नहीं गए और बोले कि हम उस समय किसी और जगा पर थे इस वज़य से वहां नहीं पहुच पाएं तो इसी की चीज को बोलते हैं कि एक तरह से अली भी बोलते हैं मतलब घटना स्थल्प अनुपस्तित होने का जो कारण दिया जाता है उसी को ब जस्टिफिकेशन ही एक तरह से अलीभी का मतलब हो गया जस्टिफिकेशन ठीक है आगे बढ़ते हैं उसका अलीएन इस सब्से तो आप लोग परचित होंगे एलीएन ठीक है एलीएन एलीएन को हिंदी में वहीं बोल सकते है पर जीबी या विदेशी या फिर बाहरी यह सा जिनवी चीज को भी हम लोग एलीएन बोलते हैं मतलब जो अधर है स्ट्रेंज है फ्राइटनिंग है या डिफरेंट है जो हम लोग के आसपास जो सेम चीज हो रहा है उससे हटके है डिफरेंट है उसको बोलते है एलीएन जैसे कि माल लेजे अब कोई एक पर्टिकुलर छ बी वालों के लिए एक क्या है इसलिए बी वालों के लिए एक क्या होगे अलग है इसलिए बी वालों के लिए एक क्या होगे एलीएन हो गया एलीएन का मतलब विदेशी या बाहर या परजी भी इसी का अगर सिनोनिम्स हम लोग देखे एलीएन का सिनोनिम्स तो आप लोग या फिर कह सकते हैं native के रूप में भी ले सकते हैं इसका अन्टोनिम नेटिव चलिए आगे बढ़ते हैं अगला सब्द है alienate यहाँ पर भी सब्द है alien अली का मतलब क्या हो गया other और innate का मतलब other का उसको बाहर कर देना alienate का मतलब यहाँ सकते हैं निसकासित कर देना या फिर अलग थलग कर देना अलग थलग कर देना का मतलब ही होता है क्या एलियनेट कर देना मतलब कोई भी चीज को पराया कर देना अलग कर देना फ्रेंडली था तो लेस फ्रेंडली कर देना उसको प्रति जो सिंफाथी है उसको कम कर देना इसी को बोलते एलियनेट कर देना उसको अलग थलग कर देना ह अलइनियीट का से लिल्योंच हो जाएगा hostility hostility या फिर और strange भी बहुत सकते है strange और इसी अगर antonyus की बात करें इसी अगर willowma करें तो हो गया be friendly be friendly be friendly तो alienate का मतलब हो गया अलग थे लग कर देना पराया कर देना इसका उल्टा हो जाया क्या friendly, मैतरी, पुरुना जरा मित्र बन जाना, तो ये alienate था, आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं, allegory, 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 यहाँ पर, allegory जो है, इसका मतलब हो गया वही, बना है, other से बना है, इसका मतलब होता है, allegory का मतलब होता है, रूपक, रूपक या फिर कह सकते है, distant, distant ही बोलते हैं, इसका मतलब होता है, ऐसे कोई भी हम लोग, example, छोटा सा कहानी सुनाते हैं लोगों को, जिसमें अच्छाई, बुराई, को समझाने के लिए, कोई अच्छाई, बुराई, सच्चाई, इस सब चीज़ को समझाने के लिए, कोई छोड़ा कहानी सुनाते हैं, जैसे हो गया, न तो इसी चीच को समझाने के लिए इसका इसेस्अ को बोलते है Allegory Allegory का मतलब हो गया है रूपक या दिस्टांथ झार इसी का गर शिनोनियम की बात करें Allegory का Synonyms हो जायएगा आपका हो जाएगा Legend दंत कथा इसको बोलते है Engagement ये भी Allegory का Synonyms हो जायएगा पिर अपोलोग, अपोलोग भी जो है अलिगौरी का है सिरोनिम सुझाएगा, तो याद रखना है अलिगौरी का मतलब हो गया, प्रतिक कथा, नितिक कथा, रुपग, दिस्टांत, यह हो गए अलिगौरी, इसमें हम लोग अच्छाई बुराई जैसे चीजों को समझाने के ल जिगरी दोस्त या फिर का सकते हैं अतरंग मित्र अतरंग मित्र इसका मतलब यह हो गया कि इसका मतलब यह हो कि वैसा व्यक्ति जो आपसे अलग हो आपके परसनलेटी से अलग हो और आपके परसनलेटी का जस्ट उलट हो आपके परसनलेटी से अलग हो और आपके परसनलेटी और आप ही से का ही personality से पूरी तिवर से अलग होगा आपका different part होगा उससी को बोलते alter ego ठीक है जिससे कि मानले इसका alter ego का सबसे बढ़िया उधारन होगा इसे सक्तिमान आप देखे होगा अगर सुने होगे अगर आप लोग नए जन जनरेशन के वेक्ति हैं तो सुनेंगो सक्तिमान तो सक्तिमान सक्तिमान में जो गंगादर यो था गंगादर हर सक्तिमान जो था वो एक personality है गंगादर यो और यहां पर पताisión altercation आल्टर का मतलब हो गया है यहाँ पर पता हैば older आज हम लोग Altrer से ही सब्द पढ़ रही है are patient का मतलब गता है fight fight partly on. इसका मतलब हो गया fajड मतलब हो गया क्या एक कैसे जगडा त्क्रार क्या सकते एक है जगडा maitlisip ते में मतलब होते हैं इसको बोलते हैं द à로 महिप IL huku lahar , हाथ पर चनलने वाला , जू फाइट नहीं है तीखा बहस पहला जो जगडा होता हो जो जगडा होता है इसका बोल तरहीं ही इसका students हो जाएगा quarrel ठीक है quarrel ले सकते है quarrel जरल हात पडाजल जाता है लेकिन यह आप पर अ Adding जलते है éb। सकते इसी का उल्टा क्या हो जाएगा अंटोनिम्स हो जाएगा इसका accord का मतलब क्या होता है संधी अकौर्ड हो जयाएगा जगडा होगए शन्दिक कर आगी लिया अकौर्ड हो जयाएगा और अगर इसके पाद क्रेक्ड चलिभर से आखेल ऑन इडारो आगरी के उसिके इंटरीमेंट होगा होगा आगे बाठते विकल्प मतलब होता है विकल्प यह वैखल्पिक कहा सकते हैं इसका सब्सट्टीट हो गया इसका denyms हो गया substitute सब्स्ट्रι्ट ठीक है इसका अल्टरीटीब जैसे के मान लेज़े कि उधारन के रूप में ले सकते हैं कि आपके पास मां लेज़े पेन नहीं है, लेकिन लिखने के लिए, आपके पास नहीं है, तो आपके पास उस-क दुसरा तरीका है लिखने के लिए पैंस2 से लिख सकते हैं, तो यहां पर जो पैंसभ काई, यो जो ऑल्टरेनेटिव है ये जिसे वो कही जाना है? आपके पास जाने के लिए साधर नहीं है, ट्रांसपोर्ट के लिए बाइक या कुछ कार या या न ही है, तो आप पैदल चले जाओ, तो क्या हो गया? वो जाने के लिए वेरिकलल अल्टरीनेटिव क्या हो गया? पाइदल जाना ठीक है अब आते हैं अल्ट्रोिस्ट का मतलब होता है परोपकारी अल्ट्रोिस्ट का मतलब होता है परोपकारी ठीक है अल्ट्र का मतलब होता है अदर हो गया और यहां पर रुष्ट का मतलब होता है तैसे मदद करना ठीक है मदद करना थाने दूसरों की करें जो अपने तरफ पर ध्यान ना दें है दुसरे के वेल फेर पर ध्यान देता है दुसरों को मड़ुन करता है वह जो होगे अल्ट्र स्छ यानिकी पौरफ कारे तो आज का जो अल्टर से लेटरी सब्द था वो समाप्त हुआ उमिद है आप लोग को जानने को मिला होगा धन्यवाद